हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? Hope you all are fine. Welcome to logistic chemistry. तो बच्चा आज हम physics का 10th का electricity चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं। So let's start electricity. तो बच्चा देखो, आपको इस पिक में एक सीन दिख रहा होगा, है ना। ये किसी सिटी का नाइट का सीन है जिसमें सिटी पूरी ग्लो कर रही है अच्छे से। तो इस देखो, can you imagine life without electricity? ये किसकी वजह से ग्लो कर रही है? Electricity की वजह से। तो क्या आप अपनी लाइफ को इमेजिन कर सकते हैं विदाउट electricity? अगर लाइट चली जाए तो सिटी कैसी लगेगी, है ना। तो मतलब electricity क्या है, क्या है electricity? ये देखो, इसमें देखो, इस पिक में क्या है, हमारे घरों में फैन चलते हैं, एसी चलते हैं, बल्ब ग्लो करते हैं। That is all due to electricity. Without electricity हम क्या रह जाएंगे? अंधेरे में, है ना। तो इसका मतलब electricity क्या है, बहुत ज़रूरी है, सोर्स है। क्या है? सोर्स है एनर्जी का, है ना। Electricity is important source of energy. Electricity क्या है? एनर्जी का सोर्स है। और ये हमारे घरों में हम यूज़ करते हैं, इंडस्ट्री में यूज़ करते हैं, ट्रांसपोर्ट में यूज़ करते हैं ना। घरों में कैसे? फैंस चलाने के लिए, इंडस्ट्री में बड़ी बड़ी मशीन्स चलाने के लिए, जैसे ये पर्सन चला रहा है, और ट्रांसपोर्ट में ट्रेन्स वगैरह को चलाने के लिए हम electricity का यूज़ करते हैं, है ना। तो electricity को समझने से पहले बच्चा आपको ये पता होना चाहिए इलेक्ट्रिक चार्जेस क्या हैं। अगर आपको electricity को अच्छे से समझना है तो आपको ये पता होने चाहिए इलेक्ट्रिक चार्जेस क्या हैं। तो इसके लिए मैं आपको एक जनरल सा हम एक एग्जांपल लेते हैं जिससे आपको चार्जेस के बारे में ज़्यादा पता चलेगा। तो बच्चा आप सब ने घर में मोस्टली ये एक्सपेरिमेंट करके भी देख रखा है, छोटे होते ही कर लेते हैं हम, है ना, क्योंकि हमें ऐसी अच्छी अच्छी चीज़ें अच्छी लगती हैं घर जब हम करते हैं, है ना। तो इसमें आपको एक कॉम दिख रही है, एक पेपर के पीसेस दिख रहे हैं, है ना। तो बच्चा अगर मैं पेपर को छोटे छोटे पीसेस में कट कर लूँ और कॉम्ब उसके पास लेके जाऊँ तो क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा, है ना। बट अगर उसी कॉम को मैं अपने हेयर्स पे हल्का सा रब कर लूँ और फिर वो पीसीस के पास लेके जाऊँ तो वो पीसीस जैसे पिक्चर में दिख रहे हैं वैसे कॉम के पे अट्रैक्ट हो जाएंगे, है ना। तो जब मैं बिना रब किए उसको लेके जाती थी तो कुछ नहीं होता था, बट जब मैंने रब किया ड्राई हेयर्स पे तो उसने पीसीस को अट्रैक्ट किया। इससे हमें क्या पता चला कि वहाँ पे कुछ ना कुछ चार्ज जनरेट हुए हैं। That means इस एक्सपेरिमेंट से हमें पता चला कि इलेक्ट्रिक चार्जेस की वजह से ऐसे हुआ। चार्जेस दो तरह के होते हैं बच्चा, एक पॉजिटिव चार्ज, एक नेगेटिव चार्ज। और जो पॉजिटिव चार्ज होता है वो पॉजिटिव चार्ज को रिपेल करता है, मतलब जो लाइक चार्जेस होते हैं वो हमेशा रिपेल करते हैं और अनलाइक चार्जेस हमेशा अट्रैक्ट करते हैं। इस एक्सपेरिमेंट में कॉम ने पीसीस को, पेपर के पीसीस को अट्रैक्ट किया। That means यहाँ पे अपोजिट चार्ज होंगे तभी अट्रैक्ट किया। अगर कॉम पॉजिटिव होगी तो वो पीसीस ऑफ पेपर नेगेटिव होंगे, अगर कॉम नेगेटिव चार्ज होगी तो वो pieces of paper positive charge होंगे। That means opposite charge always attract each other. तभी उसको हमने पीसीज ऑफ पेपर को क्या किया, अट्रैक्ट किया, है ना बच्चा। और चार्ज को हम रिप्रेजेंट किससे करते हैं, क्यू से, ठीक है। और चार्ज का यूनिट क्या होता है, ऐसा यूनिट, that is coulomb. और इसी तरह प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन पे भी चार्ज मैंने मेंशन किया है, that is दोनों पे चार्ज की जो numerical वैल्यू है वो सेम है, बट प्रोटॉन पे वो पॉजिटिव होती है और इलेक्ट्रॉन पे वो नेगेटिव होती है। जस्ट यही है सेम 1.60 into 10⁻¹৯ coulomb, ठीक है। बस प्रोटॉन पे पॉजिटिव होगी, इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव। अब हम पढ़ेंगे कंडक्टर और इंसुलेटर क्या है, है ना। इलेक्ट्रिकल कैटेगरी के हिसाब से हम सब्सटेंस को दो उसमें डिवाइड करते हैं, that is conductor and insulator. Conductors क्या होते हैं, जिनमें से चार्जेस इजीली फ्लो करते हैं, लाइक मेटल्स, सिल्वर हो गई, कॉपर हो गई, जिसमें से चार्जेस इजीली पास कर जाएंगे उसको हम क्या कहेंगे, conductor. The substances through which electric charges can flow. और इंसुलेटर्स क्या होंगे, the substances through which electricity can not flow, जिसमें से चार्जेस का फ्लो नहीं होता, लाइक प्लास्टिक, पेपर, ठीक है। चार्जेस का फ्लो मतलब electricity को कोई चीज कंडक्ट कर रही है नहीं, ये हमें कैसे पता चलेगा? ये कैसे पता चलता है, जब उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे। जिस सब्सटेंस में फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो electricity को इजीली कंडक्ट करेगा, उसी को हम क्या कहेंगे, कंडक्टर। और जिसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होंगे उसको हम क्या कहेंगे, इंसुलेटर। क्यों? क्योंकि वो electricity को कंडक्ट नहीं कर पाएगा। होप आपको ये चीज़ क्लियर होगी कि चार्ज क्या होता है, ठीक है, कंडक्टर क्या होता है, इंसुलेटर क्या होता है। अब नेक्स्ट है potentialdifference क्या है। देखो आपको यहाँ पे दो पॉइंट दिख रहे होंगे, ए और बी, ठीक है। मेरे पास कोई चार्ज है क्यू, उसको मैंने बी पॉइंट से ए पॉइंट पे ले जाना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ऑफ कोर्स मुझे कुछ ना कुछ वर्क करना पड़ेगा, है ना। उसको अगर मुझे बी से ए तक ले जाना है तो potentialdifference क्या है, वो यही है कि हमें जितना काम करना पड़ेगा एक चार्ज क्यू को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने के लिए, that is potential difference. तो potentialdifference क्या हो गया, वर्क अपॉन चार्ज। चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने के लिए हम कितना वर्क कर रहे हैं, that is potential difference. और इसको हम डिनोट किससे करते हैं, वी से। तो वी क्या हो गया, वर्क अपॉन चार्ज। चार्ज क्या है क्यू, वर्क क्या है डब्ल्यू, और यूनिट क्या होते हैं potentialdifference के, that is volt. तो एक वोल्ट किसके इक्वल हुआ, वर्क के यूनिट क्या है जूल, 1 जूल अपॉन, और चार्ज के यूनिट कूलम, तो 1 कूलम। तो potentialdifference क्या हो गया, 1 वोल्ट किसके इक्वल हो गया, 1 जूल अपॉन 1 कूलम। और potentialdifference को अगर हमें मेजर करना है तो हम किससे मेजर करेंगे, क्या नाम है उस इंस्ट्रूमेंट का, वोल्ट मीटर। उसको हम किससे मेजर करते हैं, वोल्ट मीटर से। तो होप आपको क्लियर होगा potentialdifference क्या है, यूनिट क्या है, है ना, लिखते किस किससे हैं, मेजर किससे करते हैं सब। अब आता है electriccurrent.
electric current क्या है? Flow of charge is called electric current. कितने टाइम में कितना चार्ज फ्लो कर रहा है, that is electric current. इसको हम डिनोट करते हैं आई से। तो इलेक्ट्रिक चार्ज को हम किससे डिनोट करते हैं? आई से। और मैं क्या कह रही हूँ कि flow of charge in particular time, तो चार्ज को किससे डिनोट करते हैं? क्यू से। टाइम क्या है? टी। तो आई क्या हो गया? Q upon T. और करंट के यूनिट क्या होते हैं? एम्पियर। जैसे potentialdifference के यूनिट थे वोल्ट, वैसे करंट के यूनिट क्या है? एम्पियर। ठीक है, तो करंट है क्या? Flow of electrical charge in time. ठीक है, कुछ भी हो सकता है वो टाइम। ठीक है, वैसे हम अगर हमने एक एम्पियर को बताना हो तो क्या होगा? जब एक कूलम चार्ज किसी मेटल में से फ्लो करेगा कितने सेकंड में? एक सेकंड में, तो हम क्या कहेंगे? एक एम्पियर करंट होगा प्रोड्यूस। तो 1 एम्पियर की भी आपको डेफिनेशन समझ आ गई होगी, क्लियर है। और हम electrical current को अगर हमने मेजर करना है तो हम किससे मेजर करते हैं? एम मीटर से। देख लो इस पिक में आपको क्लियर होगा, 1 ampere is equal to 1 coulomb upon 1 second. एक कूलम चार्ज को मैंने एक सेकंड में अगर मैं किसी मेटल में से फ्लो करा रही हूँ तो मेरे पास करंट जो जनरेट होगा वो 1 एम्पियर होगा। और उस करंट को मैं मेजर कैसे करूंगी? With the help of instrument called ammeter. उसको क्या बोलते हैं बच्चा? एमीटर। तो चलो हम potentialdifference और करंट पे हम कुछ Numerical देखते हैं। चलो let's start. एक Numerical है मेरे पास, मुझे वर्क डन कैलकुलेट करना है। 2 कूलम चार्ज दिया हुआ है, potentialdifference दिया हुआ है 10 V, work calculate करना है। तो V क्या होता है? V क्या होता है? W upon Q। तो वहां से आप Q हमें पता है, V भी हमें दिया हुआ है, हमने W निकालना है, तो W क्या होगा? Q into V। Q हमें दिया हुआ है 2 कूलम, V हमें दिया हुआ है 10 वोल्ट, तो W क्या हो जाएगा? 20 जूल। हमें यहाँ पे V का फॉर्मूला पता है, that is W upon Q। तो मैंने W निकालना है तो वो जो Q है वो ऊपर चला जाएगा, तो वो क्या हो जाएगा? Q into V। W क्या हो जाएगा? Q into V। तो W क्या है यहाँ पे? वोल्ट हमें पता है 10 वोल्ट दिया हुआ है और चार्ज हमें 2 कूलम दिया है, तो W क्या हो गया? 20 जूल। यूनिट क्या होते हैं वर्क के? जूल। जस्ट सिंपल सा फॉर्मूला मैंने अप्लाई किया है यहाँ पे और कुछ महाभारत नहीं है, है ना। नेक्स्ट देखो, एक इलेक्ट्रिकल बल्ब है, ड्रोज अ करंट, करंट की वैल्यू दी हुई है हमें 0.25 एम्पियर 20 मिनट्स के लिए। हमने चार्ज निकालना है। आई क्या होता है? चार्ज अपॉन टाइम। तो यहाँ से मैंने चार्ज निकालना है, तो क्या हो जाएगा? आई क्या हो जाएगा? Q upon T. आई क्या होता है? Sorry, Q upon T, charge upon time, है ना। मैंने निकालना क्या है? चार्ज। वो क्या हो जाएगा? मल्टीप्लाई हो जाएगा बस टी आई के साथ। तो अब मेरे पास टाइम जो है मिनट्स में दिया, तो मैंने उसको पहले सेकंड्स में कन्वर्ट किया है, है ना। 1 मिनट में 60 सेकंड होते हैं, तो 20 मिनट में 1200 सेकंड हो गए। आई हमें पता है Q upon T है, आई की वैल्यू हमें पता है, Q की नहीं पता, T की पता है। तो Q क्या हो जाएगा? I into T। तो दोनों को मल्टीप्लाई करूंगी कूलम में, तो Q की वैल्यू क्या आ गई? 300 कूलम। क्यों?
जो चार्ज होता है उसका जो यूनिट होता है वो क्या होता है, कूलम्ब होता है। तो यहाँ वैल्यू क्या आएगी, कूलम्ब में। और हो सके तो बेटा टाइम को सेकंड में कन्वर्ट जरूर किया करो, क्योंकि टाइम मोस्टली हम सेकंड्स में ही लेते हैं, ठीक है। बाकी सब यहाँ पे सही दिया हुआ है, आपने जस्ट फॉर्मूला लगाया is equal to Q upon T और वहां से क्यू निकाल लिया, वो क्या होगा, आई इंटू टी। आई भी हमें पता है, टी भी पता है, क्यू निकल जाएगा, that is 300 coulomb. तो I hope आपको आज का लेक्चर समझ आया होगा बच्चा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, मेरी वीडियोस को शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ। नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। Thank you so much. तब तक आप अपना ये लेक्चर रिवाइज कर लेना। हमने potentialdifference पढ़ा, चार्ज पढ़ा, electricity होती क्या है वो पढ़ी है ना, करंट पढ़ा और उस पर Numerical कर लिए। आप भी अपने न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस कर लो जब तक मैं अगला लेक्चर अपडेट करती हूँ। Thank you again, thank you so much.